khan sir का नाम सुना है ना आपने? एक बार फिर सुर्खियों में है। नमस्कार, KASHISH NEWS में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। khan sir जो अपने यूट्यूब वीडियो के लिए अक्सर चर्चा में रहते हैं। दरअसल khan sir जीएस की क्लास चलाते हैं, यूपीएससी की तैयारी करवाते हैं, प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी करवाते हैं और उनका अंदाज बिल्कुल ही अनूठा है, अनोखा है। तो पटना के khan sir एक बार फिर से विवादों में घिर गए हैं। दरअसल उनका साथ विवादों का नाता चोली दामन का रहा है। तो khan sir का एक वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है और उस वीडियो पर विवाद पैदा हो गया है। क्या कुछ वो वीडियो है, वीडियो में क्या बातें हैं, पहले khan sir की वो का वो वीडियो आप देख लीजिए, सुन लीजिए, उसके बाद आगे बढ़ते हैं।
अब्दुल भाई चलिए। संधि पीछे पड़े होंगे ना, कुछ संधि ऐसी होती हैं समास वगैरह में एक ही चीज के दो अर्थ होते हैं, सुने कि नहीं? ऐसे समास होते हैं सब, द्वंद्व समास बोलते हैं ना। द्वंद्व समास एक ही चीज के दो अर्थ होते हैं, उसी को ना बोलते हैं जी। तो उसमें होता है ना एक तो सुरेश ने जहाज उड़ाया, मतलब सुरेश जहाज उड़ाया, द्वंद्व समास में। अब बस इसका नाम चेंज करिए, अब्दुल ने जहाज उड़ाया, सब देखिए लेकिन अंतर हो जाएगा। सुरेश ने जहाज उड़ाया मतलब उड़ाया, और अब्दुल ने जहाज उड़ाया मतलब भड़काया।
तो देखा आपने khan sir का वो वीडियो जिस पर विवाद पैदा हो गया है। दरअसल khan sir इसमें द्वंद्व समाज, ए, द्वंद्व, ए, समास की परिभाषा बताते नजर आ रहे हैं। पढ़ा होगा आपने व्याकरण में द्वंद्व समास क्या है, तो द्वंद्व समास को बिल्कुल अपने ही अंदाज में सिखा रहे हैं, बता रहे हैं khan sir. जैसा कि आपने सुना इसमें कि khan sir बता रहे हैं कि द्वंद्व समास में जो उन्होंने उदाहरण दिया है, दरअसल उसी उदाहरण पर ही विवाद है। उन्होंने कहा है कि सुरेश ने जहाज उड़ाया का मतलब कुछ और है, वही ब-, अब्दुल ने जहाज उड़ाया का मतलब कुछ और ही निकलता है। द्वंद्व समास का ये जो वीडियो जो है जिस पर जो वायरल हुआ है और उसके बाद अब सियासी द्वंद्व शुरू हो गया है। दरअसल खान साहब के, khan sir के इस वीडियो को कांग्रेस की नेत्री ने देख लिया है, सीनियर लीडर हैं और उन्होंने बड़ी ही कड़ी टिप्पणी कर दी है, गिरफ्तारी की मांग भी कर दी है khan sir की। khan sir की गिरफ्तारी की मांग पहले भी उठ चुकी है, तो khan sir के की गिरफ्तारी की मांग इस कांग्रेस की नेत्री ने किया है। दरअसल khan sir का जो वीडियो है जिसमें वो बता रहे हैं, उस पर सुप्रिया श्रीनेत जो कांग्रेस की सीनियर मोस्ट लीडर हैं, उनका कहना है, वो लिख रही हैं, घटिया, निहायत ही घटिया, इसे गिरफ्तार करना चाहिए और जो अट्टहास कर रहे हैं उनकी भद्दी बेहुदा बातें सुनकर उनको सोचना चाहिए कि क्या बन रहे हैं हम। तो khan sir के इस वीडियो पर कांग्रेस की नेत्री जो हैं सुप्रिया श्रीनेत पूरा गर्म हो गई हैं, गुस्से में हैं और khan sir की गिरफ्तारी की बात कर रही हैं, निहायत ही घटिया बता रही हैं। दरअसल इसमें जिस तरह से उदाहरण दिया गया है जिसमें एक हिंदू शख्स है और एक मुसलमान शख्स है, तो उसे उस पर ही आपत्ति जताई जा रही है। दरअसल उड़ाना का जो द्वंद्व समाज, समास के तहत जो परिभाषित किया जा रहा है, जहाज उड़ाया, समझ भी गए होंगे, जहाज उड़ाना मतलब जहाज उड़ा रहे हैं। और दूसरा अगर एक शब्द उन्होंने कहा है अब्दुल ने जहाज उड़ाया, तो दरअसल उड़ाने का मतलब गायब करना भी होता है। तो ऐसे में इस द्वंद्व पर सियासी द्वंद्व शुरू हो गया, बवाल शुरू हो गया। तो khan sir तो चर्चा में अक्सर रहा करते हैं। थोड़ा khan sir के बारे में आपको बता ही देने लगे हाँ कि khan sir आखिर चर्चा में कैसे कैसे रहे हैं, कब कब रहे हैं, कब कब विवाद हुआ है। तो आपको बताएं कि khan sir अपनी क्लासेज की किसी वीडियो को लेकर विवादों में अक्सर घिरते ही रहते हैं और गिरफ्तारी की मांग भी उठ चुकी है पहले। तो अब पंक्चर साटने का बयान, तो कभी rrb एनटीपीसी परीक्षा में परिणाम, परीक्षा परिणाम की कथित गड़बड़ी के विरोध और स्टूडेंट को अपने हक की लड़ाई लड़ने और आंदोलन करने के तौर तरीके समझाने के कारण भी वो निशाने पर आते रहे हैं। khan sir का जब rrb एनटीपीसी का जब खासा विरोध हुआ था, ट्रेनें जलाई गई थी, आपको याद होगा bihar में, उस वक्त khan sir की काफ़ी आलोचना हुई थी और khan sir को गिरफ-, की गिरफ्तारी की बात भी सामने आ रही थी। दरअसल ये कहा गया था कि छात्रों को उन्होंने ही उस-, उकसाया है और उसके बाद छात्रों ने इतना बड़ा कांड को अंजाम दिया है। आपको बताएं, हालांकि लाख विरोधों के बावजूद khan sir का जो क्रेज है और khan sir के जो वीडियोज हैं वो अक्सर सुर्खियां बनते रहे हैं। दरअसल khan sir का अंदाज ही बिल्कुल अलग है। khan sir के नाम पर विवाद तो है ही, साथ ही साथ उनमें और भी विवाद हैं। दरअसल उनके नाम पर भी विवाद है। khan sir का जिस तरह से khan sir के नाम पर भी जो विवाद अक्सर होते रहा है कि khan sir आखिर कौन है। khan sir के बारे में बताया जाता है कि गोरखपुर के एक सैनिक परिवार में जन्मे हैं और उनका असली नाम लेकर भी जो है उस पर भी विवाद होते रहा है। कभी khan sir के का नाम जो असली नाम बताया गया कि अमित सिंह है उनका नाम, और कभी कोई फैजल खान बताता है। हालांकि जो बातें बाद में खुलकर सामने आई कि khan sir का असली नाम फैजल खान ही है और उन्नीस सौ तिरानवे में उन, उनका गोरखपुर में जन्म हुआ। उनके पिता नौसेना में थे। तो khan sir के बारे में ये चर्चा हुई, उनके नाम को लेकर भी चर्चा होती रहती है, उनके अंदाज को लेकर भी चर्चा होती है। और आपको बताएं कि khan sir के जो यूट्यूब सब्सक्राइबर हैं मिलियंस में हैं, सत्रह मिलियंस से भी ज़्यादा उनके यूट्यूब सब्सक्राइबर हैं। यानी khan sir का एक वीडियो करोड़ों में जाता है, देखने वालों की संख्या करोड़ों में होती है और khan sir का जो अंदाज होता है बिल्कुल जुदा होता है। तो ऐसे में khan sir को चाहने वालों की कमी नहीं है। लेकिन अब ये ताज़ा विवाद खड़ा हो गया है जिसमें khan sir की गिरफ्तारी की मांग करती दिख रही हैं कांग्रेस की जो नेत्री हैं सुप्रिया श्रीनेत। अब आगे आगे देखिए होता है क्या, क्योंकि khan sir जो, जो पटना के छात्रों की जान माने जाते हैं, बिल्कुल अपने अंदाज के, अनोखे अंदाज के लिए वो छात्रों के बीच चर्चित हैं। ऐसे में khan sir की गिरफ्तारी करना कोई आसान काम नहीं है। और अब जो सुप्रिया श्रीनेत जो दिल्ली की नेत्री हैं, बड़ी नेत्री में शुमार हैं कांग्रेस की, उनके इस फरमान पर, क्योंकि उन्होंने ट्विटर के जरिए जो फरमान जारी किया है कि इसे गिरफ्तार करो, तो आगे आगे देखते हैं आखिर होता है क्या और ये जो विवाद है khan sir से जुड़ा हुआ कहाँ तक जाता है। बने रहिए KASHISH NEWS के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।